हलो दोस्तो दिसी कॉसल और वेलकम टू इंग्लिस पांट दोस्तो आज की क्लास में मैं आपके लेकर क्या हैं सब्चिट बर्व एड़िमेंट और ये क्लास बहुत ही इंपोर्टेंट हो जी क्योंकि इस क्लास में आपको लगवाजो 20 सेंटेंस इज मिलेंगे और क्राफी महतपूड होगे और इसी के साथ साथ एक प्लेलिष्ट की मैंने क्रिडिक हैं सब्चिट बर वएजरीमेंट नाम से और उसमें मैं एक वीडियो पहले से बनाया हुआ था क्लास लिए है सब्चिट बर वैजरीमेंट की तो प टाइम भी बचेगा और आप ज्यादा ज्यादा यहां पर सीख पाएं यदि मैं रूल्स के लिए लेकर क्या हूँगा फिर मैं आपके लिए सेपरेट बनाऊगा तो आपको क्राफी टाइम स्पेंट करना पड़ेगा यूटूब पर तो मैंने चांता कि आपका टाइम वेस्ट हो और आपकी पड़ाई में कोई प्रॉब्लम है तो अभी तर आपने मुझे अभी खाच एंग्लिस कॉंट पर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीजे से सब्सक्राइब कर लिए और बेल एकन को दबा दीजे ताकि लेटेश वीड पर मिल जाएगा तो पहला सेंटेंस है तो आप बस ध्यां से सब्सक्राइब को देखिए और उसके बाद आप देखिए बर्व को तो आपको तुरंट समझ में आ जाएगा दोस्तों यहां पर है आपका दा जेंटलमें तो यहां पर दो नाउन है जो टोग्यादर बिच से जुड़े हुई है तो दोस्तों याद कर लिए जब भी कोई दो नाउन प्रो नाउन तो ज़दर बिचंदूर canadya से जुड़े हो तो डर्व हमेशा पहले वाली नाउन के अनुसारि युश ही जाती है अब जो हमारा पहला नाउन है गो है जेंटलमें और मेंदेशी सिंब तो यहां पर हमारी वर्व के असी है plural, तो हमें यहां वर्व के स्थान पर वाज़़ा यूज़ करना होगा, तब यह sentence हमारा correct होगा, हमें यहां पर वर्व, wife and daughter, या नहीं कि यह plural है, इसके अट्वाड यूज़ नहीं करना है, कब नहीं करना है, जब भी हमारे कोई दो नाव या प्रोनाउन, with, along with, to rather with, as well as से जोड़े हो, तो याद रखिए, तो right option होगा यहां पर किसी पार्ट में यहां पर mistake है, ओठे, next है sentence नमर 12, and sentence नमर 12 है, it is in 2015 that we first flew to the United States, आपको यहां बताना है कि sentence में कहां पर mistake है, देखिए, पहला sentence है, it is in 2015, यानि कि यह 2015 है, लेकिन दोस्तों अभी क्या चल रहा है, 2020 चल रहा है, and that we first flew, जब हम पहली बार United States के लिए, ग्रही यानि, by flat, ग्रही थे, तो यह खिस में लेका है, past independent में, और हम past के किसी accent कार बता रहे हैं, और यहां पर पहले sentence में आपका लगा हुआ है, it, तो पहने का मतलब है, यह इस्थान पर आपको बाजिशा प्रियोग करना हो जाए होगी, in 2015, आपका past का टाइम हमें यहां पर बताता है, तो right option हो जाए है, आपका यह पार मिस्टेक है, तो जैसा कि हम यहां पर देखें, हमारा subject है, our country, and verb है need, तो यहां पर हमें need के स्थान पर needs का प्रियोग करना है, क्योंकि our country इस singular number है, और यह singular subject के साथ हमें present simple tense में, ऐसे yes का यूज शुर्णा होता है, तो यहां पर जो error है, वो है आपका a part में, and यही पर आपकी subject वरव agreement में mistake है, तो next sentence है, वो है आपका question number 14, and question number 14 है, the issues are complex and has been observed by other factors, तो हम ध्यान से देखें, तो हमारा subject है, our issues are complex, यानि यह हमारा subject है, वो कैसा है, plural है आपका, ठीक है न, subject हमारा plural है, and भर भी यहां पर plural है, यानि हमारी जो issues हैं, वो कैसे complex हैं, and है, जब भी दोस्तों, and से, and congestion लगा हो sentence में, यहां पर जो aggulari verb hedge है, इसका मतलब यह हुआ कि यह aggulari verb इसी subject के लिए प्रयोग हुई है, लेकिन issues plural होने के साथ साथ यहां पर hedge singular लिखा हुआ है, तो यहां पर hedge के स्तान पर हमें have का प्रयोग करना होगा, क्योंकि sentence में, जो the issues है, यह आपका plural subject है, तो जो right option होगा, वो होगा है, आपका यहां पर B part में mistake है, दोस्तों यह आज की class आपकी band के लिए भी काफी useful होगी, अभी MPTate के अग्जाम होने वाला है, उसके लिए भी, और कोई भी अग्जाम जिससे आप preparation कर रहे हैं, जिसमें आपको English मिलने वाली है, तो definitely subject verb agreement से 2-3 questions normally आई जाते हैं, तो इसलिए एक class आपके लिए बहुत ही useful है, तो लाश्टर देखी पूरा end तक, and next है sentence number 15, He reminded me that he has often told me not to play with fire, तो यहां पर हमें देखना होगा जिए कहां पर mistake हुई है, sentence लगा है, he reminded me, उसने मुझे याद दिलाया खिए, He has often told me, अब यहां पर हम ध्यान से देखें, हमारा जो पहला subject है, जो हमारा principle clause है, यह लिखा हुआ है, past simple tense में, ठीक है, और यहां पर यह sentence है, यह लिखा हुआ है, present perfect tense में, तो दोस्तों, जब यह sentence past tense में है, तो यह भी आपका past में ही होना चाहिए, और यहां पर जो mistake हुई है, वो हुई है, कि यहां पर हैज के इस्तान पर हमें use करना होगा, हैट काहिने का मतलब है कि हैज के इस्तान पर हमें हैट करना होगा, और यह आपका narration भी है, ध्यान से देखें, तो reported speech में, जब reporting बरव आपकी past tense में होती है, तो reported speech में ही बने जी और यहां पर होगा past perfect tense, तो right option होगा है यहां पर B part में mistake है, हालां कि अभी क्या है, summer है, the weather at the hail station और जो hail station पर जो मौसम है, वो कैसा था, quite pleasant, जो mistake है, वो mistake है यहां पर C part में, क्योंकि यहां पर वाज़िस्तान पर हमें यहां पर इच्छा प्रियोग करना होगा, क्योंकि जो हमारा पहला sentence है, यह लिखा हुआ है present में, and now क्या सूप करता है, present को सूप करता है, and next sentence number 17, and sentence number 17 में है, fear is on of those emotions which frequently roots us to in action, यह बताना कहां पर mistake हुई, आपका subject verb agreement के according, तो यहां पर देखें, fear is on of those emotions which frequently roots, अब यहां पर क्या है, कि आपका relative pronoun, जैसे कि यहां पर आपका which लगा हुआ है यो, which frequently roots लिखा हुआ है, कहने का मतलब है, कि roots के स्थान पर यहां पर ऐस हमें हटाना होगा, क्योंकि relative pronoun which का जो antecedent emotion है, वो plural है, emotions क्या है, plural है, and which frequently use हो रहा है, which use हो रहा है, emotions के लिए, and which यहां पर क्या है, plural form में है, है न, तो यहां पर जो verb use होगी, वो कैसी होगी, यहां से हमें ads को omit करना होगा sentence में, तो इस तरह से जो sentence में error है, अब हो है, हमारा C part में, यह clause है आपका और वो भी relative clause याद रहिए, and relative clause to him, adjective clause भी कहते हैं, next is sentence number 18, and sentence number 18 है, it being a dark night, यहां पर night है, it being a dark night, you must bought at least a pocket torch with yourself, तो यहां पर देखना है कि कहां पर mistake होई है, तो सबसे पहले हम देखें, it being a dark night, dark night होने के कारण, you must brought, ओहो, you must brought, brought है आपकी auxiliary verb, याद रहें, auxiliary verb को हम helping verb भी कहते हैं, और सभी auxiliary verb के आपको, यह बाद आपको infinitive form का प्रयोग करना होता है, infinitive form का मतलब बर्व की first form, और यहां पर लिखा हुआ है brought, तो कहने का मतलब है, यहां पर brought के स्थान पर brain का प्रयोग किया जाएगा, क्योंकि must take model auxiliary verb है, जिसके बाद हम इसा बर्व की first form आती है, तो यहां पर आपको लिखना होगा, brain, तो right option होगा है, यहां पर B part में mistake है, subject verb agreement में, Okay, next sentence है sentence number 19, and sentence number 19 है, motion sickness is affecting woman more often than man, what the reason is unknown, no error, यहां पर देना है कि first part में कहां पर mistake हुई है, तो यहां पर हम ध्यान से देखें, क्योंकि यह जो sentence है, यह है कि motion sickness is affecting woman more often than man, but the reason is unknown, यहनि कि ध्यान से हम देखें तो इस sentence में general truth समझ में आता है, general truth, and एक rule है कि जब भी किसी sentence में general truth बताया जाता है, तो वो sentence हमेशा present simple tense में ही बनाया जाता है, present simple tense का मतलब present indefinite tense, तो यहां पर जो is affecting है, present continuous लिखा हुआ है, इससे हमें बनाना होगा, present simple, तो यहां पर हमें लिखना है, आपका motion sickness affects women more often than men, what the reason is unknown, तो right option होगा चाहिए आपका यह पार्ट में विश्टिक है, subject verb agreement चे अक्वाड़ेंट, next sentence number 20, and sentence number 20 में है, more leisure as well as abundance of goods are attainable through automation, तो यहां पर हमें देखना है, इसक्रिस पार्ट में mistake है, तो अभी मैं बता चुरा हूँ, जो first या second sentence था इते हैं उसमें, कि जब भी कोई दो noun या pronoun as well as से जुड़े हो, bit से जुड़े हो, together bit से जुड़े हो, या alone bit से जुड़े हो, तो बर्व हमेशा पहले बाले noun के according यूज ची जाती है, यहां पर क्या है, more leisure, and more leisure क्या है, यह singular है, ठीक है, तो यहां पर आर के स्थान पर singular बर्व करा प्रयोग किया जाएगा, और यहां पर आएगा आपका इज, तो right option order यह आपका C पार्ट में यहां पर mistake हुई है, next sentence आपका sentence number 21, and sentence number 21 में है, if any of the funding father of our constitution was to return to life for a day, his opinion of our amendments would be interesting, तो यहां पर हमें देखना है, इस सेंटेंस में कहां पर mistake हो रही है, subject verb agreement के according, तो यहां पर हम ध्यान से देखें, if any of the funding father of our constitution was to return to life for a day, his opinion of our amendments would be interesting, तो यहां पर वाजशे इस्थान पर आपको यूश्वरनावरा वर, क्योंकि यहां पर जो sentence लिखा हुआ है, conditional clause if से, जो क्या बताता है, यह बताता है आपको unfulfilled desire, यानि कि सीधे-सीधे क्याएं कि जब भी sentence आपका, यह हमारे mood होते हैं, conditional mood होता है, तो conditional mood में क्या होता है, कि हमारा subject singular होते हुए भी, हमें वहां पर plural बर्व को प्रियोग करना होता है, तो ऐसे आपने पढ़ा होगा, if I were a bird, if I were you, तो कहने का मतलब होता है, कि यहां पर यह मैंने क्यावल imagine किया है, बट ऐसा real में नहीं हो सकता, कहने का मतलब यहां पर यह होता है, तो ऐसी situation में singular subject होते हुए, भी हमें बर्व, प्लूरल प्रियोग करनी होती है, इसलिए यहां पर यूज़ करना होगा हमें बर्व का, कि if any of the funding father of our constitution were to return to life for a day, जो पीनियन ऑप वर amendments would be interesting, तो यहनि कि यह काम अब हो नहीं सकता, मैंने फिवल ऐसा imagination किया है, और एप condition से तीन तरह के sentence बनते हैं, जैसे आपका provival condition होती है, improival condition होती है and impossible condition होती है, तो यहां पर आपका improival condition में sentence लिखा हुआ है, next है sentence number 22, and sentence number 22 है, the boys worked slowly for, they knew that as soon as they finish one exercise, the teacher would tell them to do the next, तो यहां पर हमें देखना है कि sentence में क्या mistake हुई है, तो sentence देखी त्यान से, the boys worked slowly for, they knew, sentence आपका लेखा हुआ है past tense में, ठीक है, they knew बेजान, इन लड़कों ने slowly काम किया, क्योंकि बेजान, उन्हें पता था कि, जैसे ही वो इसे finish करते हैं, यह लेखा हुआ है present simple tense में, और हमारी बात खिसमें हो रही थी past tense में, तो mistake होगी यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर होना चाहिए था past indefinite tense, और यहाँ भी देखी आपका बिल का past book लेखा हुआ, यानि कहने का मतलब पूरे बात यह past tense में बताई आ रही है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है present tense, तो यह हो जाए का mistake, और यहाँ पर हमें लिखना हुआ, they finished one exercise, the teacher would tell them to do the next, तो right option यहाँ पर है, यह बी के बी पार्ट में आपकी mistake है, and next है sentence number 23, and sentence number 23 है, where in the world you will find a taller dog belonging to this breed than our tummy, यहाँ पर हमें देखना है किस पार्ट में कौन सी mistake हो रही है, तो where in the world you will find a taller dog, तो यहाँ पर हम देखें ध्यान से, you will find a taller dog belonging to this breed than our tummy, यह लगा हुआ है question mark, कहने के बतलब है यह sentence हमारा क्या है, question है, और यहाँ पर लिखा हुआ हुआ है, you will find a taller dog, तो हमें यहाँ पर लिखना हुगा, will you find, क्योंच हमें यह इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना हुगा, और यह अभी इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं, where है, लेकिन in the world आप पीछे भी ले सकते, तो यह जो will है, इससे हमें लिखना हुगा, आजिए, यह मिश्टेक हुई है, पार्ट नम्मर सी में, ओके, नेश्ट है सेंटेंस नम्मर 24, नेश्ट है सेंटेंस नम्मर 24, यहाँ पर है आपका, दा बुक, आल्दो रिटेन इन बैट अंगलेश, मेट्स अप्फिव इंट्रेस्टिंग अब्जर्वेशन, विच नीड्स टू भी हाइलाइटेड, यहनि कि खिताब, जो बहुत ही बुरे इंगलिस में लिखी हुई है, हलां कि वो, मेट्स अप्फिव इंट्रेस्टिंग अब्जर्वेशन, विच नीड्स टू भी हाइलाइटेड, जिने हाइलाइटेड करने की जरूरत है, तो अब्जर्वेशन, खिने हाइलाइट करने की जरूरत है, अब्जर्वेशन, यानि कि यह जो अब्जर्वेशन है, इसका एंसरी ट्रेने क्या है, विच, यानि कि इसका यह प्रोनाउन है, ऊप्विश्ट सब्जिट्ट के लिए नहीं करना है तो यहां से आपको निय्ट में यहां को हटाना हूँडा तो इस तरह से हमारा सेंटस है उसमीं नमर 25 सेंटेस नमट 25 थेura आई मिश्ट दा ट्रेंड यूज्यूली कैच एंड हैव टू ट्रेवल वाई नेस्ट विच वाज इस लो ट्रेंड यहीं कि मैंने ट्रेंड को मिस्ट किया सेंटेंस पास्ट में बात हो रही है यहां पर आपकर लेखा हुआ है प्रेजेंट में भी होगी यहां पर हमें लिखना हुगा और इस व्यूजिव पास्ट बनाना और यहां पर हमें लिखना हो रहा है अब यह पर हो जाए आई मिश्ट ट्रेंड एंड है ट्रेबल बाई नेश्ट विच वाज़ अज लोट रहें तो दोस्तो आएटी क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए जिदि आपको क्लास पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों चेसा झाल एंड है Unters्ब्सक्कार độ dal धरे चैसे मुझें है ले जर झाल Gul ऑगे मुझे । झाल झाल